नमस्कार दोस्तों, NIFTY BABA चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अगर सत्रह जीरो अस्सी के ऊपर खुले NIFTY तो आपने बाय करना है। तो एग्जैक्टली ये खुली 17179 पे, जहां पे मैंने लाइन लगाई हुई थी, तो वहां से ही बाइंग आई और ऊपर जो सत्रह चार सौ सोलह का टारगेट था, हालांकि वो अधूरा रह गया, पर हमें सत्रह तीन सौ, हालांकि इससे भी ऊपर मिला, चलो हम सत्रह तीन सौ ही मान के चलते हैं, फिर भी हमें 120 पॉइंट का प्रॉफिट। दूसरा जो bank NIFTY दिया था वो भी मैंने बताया था कि अगर छत्तीस दो सौ पच्चीस के ऊपर खुलेगा तब आपने बाय करना है, तो एग्जैक्टली वहीं पे खुला और ये गया छत्तीस छः सौ तक। हालांकि छत्तीस तीन सौ पचास पे इसने क्लोजिंग दी, तो हम इसी मान के चल, चल पड़ते हैं, तो फिर भी हमें इसमें 125 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। तो इतना एग्जैक्ट, इतना क्लियर अगर आपको कहीं कोई समझा सकता है तो ओनली NIFTY BABA चैनल। तो अगर आपने अभी तक जो नए आए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इससे ये होगा कि आपके लिए मार्केट में ट्रेडिंग करना आसान हो जाएगा और आपको पहले से माइंड मेकअप हो जाएगा कि हमने अगले दिन करना क्या है और कहाँ पे बाय करना है, कहाँ पे प्रॉफिट बुक करना है। तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं, नीचे फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है उसे जरूर क्लिक करें, क्योंकि वहां पर भी हम सुबह सुबह कमेंट्री देते हैं ताकि आपकी नॉलेज में बढ़ोतरी हो और उसके साथ साथ आपको ट्रेड करने में और भी ज़्यादा सहूलत। दूसरा, नीचे डीमैट अकाउंट के लिंक दिए हैं, वहां से अगर आप डीमैट अकाउंट खोलेंगे तो फ्री में खुलता है। दूसरा, उसमें जो सर्वर है उन कंपनियों के, क्योंकि वो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, उनके सर्वर काफ़ी अच्छे हैं, तो वहाँ से अगर आप ट्रेड करेंगे तो आपको ट्रेडिंग करने में कोई हैंग होने का या कोई, अ, सर्कल घूमने की प्रॉब्लम नहीं आएगी। जो बिड डालेंगे आपको उसी वक्त उस आपकी बिड पड़ जाएगी और बाय सेल करना फास्ट रहता है। तो अब हम आते हैं, ये तो था NIFTY bank NIFTY। हमने उस दिन तीन स्टॉक्स भी दिए थे आपको, क्योंकि मार्केट हमें अच्छी लगी। जिस दिन मार्केट अच्छी लगेगी मैं अपने आप स्टॉक दे ही देता हूँ। तो बजाज ऑटो दिया था हमने, बजाज ऑटो में देखिए हमने इसे 3627 पे बाय किया, हालांकि मैंने कहा था 3541 पे बाय करना, जिसने यहाँ पर भी बाय कर लिया ठीक है, पर फिर भी हम चलो रूल्स के अकॉर्डिंग चलते हैं। तो 3627 पे हमने बाय किया और 3650, तो इसमें हमें लगभग 23 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। इन्फोसिस में 17 पॉइंट का हमें लॉस हो गया, क्योंकि 1879 पे लिया, 1852 पे हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया, तो 75 सेवनटीन पॉइंट का प्रॉफिट यही क्लोज लॉस यहाँ हो गया। तो बजाज ऑटो में हुआ हमें कितना, तकरीबन तेईस पॉइंट का, मतलब सिक्स पॉइंट का प्रॉफिट। और एस आर एफ में अगर देखें तो पच्चीस सौ बावन से हमें टू फाइव एट फाइव मतलब तीस पॉइंट का यहाँ पे प्रॉफिट हो गया। तो इस तरह से कुल मिलाकर पैंतीस छत्तीस पॉइंट का प्रॉफिट हमें इन तीनों स्टॉक से काफ़ी अच्छा हो गया। अब कल के लिए ये दोबारा से एस आर एफ है, एस आर एफ को आपने बाय करना है टू डबल फाइव टू तक कोई भी डिप बाय बाय कीजिए। नीचे जो स्टॉप लॉस रखना है टू फोर वन जीरो का ही रहेगा। अगर डिप आए टू फोर वन एट तक फिर भी बाय कीजिए, क्योंकि एस आर एफ काफ़ी अच्छा मूवमेंट दे रहा है और ऊपर टू सिक्स थ्री सिक्स और टू डबल सेवन जीरो के आपके टारगेट रहेंगे। तीसरा जो दूसरा स्टॉक है वो हमारा वो है कोरोमंडल। कोरोमंडल इंटरनेशनल ने काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट दिया है और एट फोर टू तक कोई भी डिप आए बाय कीजिए। एट थर्टी सेवन का अपने स्टॉप लॉस लगाना है और ऊपर eight six five, eight seven two और डबल एट टू के टारगेट रहेंगे। अब सवाल उठता है कि मंडे को मार्केट कैसी रहेगी। देखिए, सबसे पहले तो जो एक बेसिकली है कि क्या हुआ फ्राइडे को, हालांकि फ्राइडे को हमारी मार्केट बंद थी, तो फ्राइडे की मार्केट देखनी बहुत ज़रूरी थी। यही कारण है कि हम सैटरडे को वीडियो बनाकर डाल रहे हैं। जानबूझकर हमने फ्राइडे को वीडियो नहीं बनाई, क्योंकि हम देखना चाहते थे कि डाउ कहाँ क्लोजिंग। डाउ ने 423 पॉइंट ऊपर क्लोजिंग दी है, 34758 जो डाउ का फ्यूचर है तो वहाँ पे क्लोज हुआ है। और अगर सिंगापुर NIFTY देखें तो सत्रह चार सौ नब्बे पे, मतलब क्लियर कट है कि मार्केट गैप अप खुलेगी। पर ऐसा क्या हो गया कि इतनी मार्केट झूम उठी? एक्चुअली कारण क्या है कि रशिया और यूरोप के बीच जो तेल का व्यापार होगा वो किस बेस पे होगा ये अभी तय नहीं हो रहा था, क्योंकि वो तेल तो लेना चाहते हैं पर ये नहीं समझ आ रही कि कैसे लें। अब उन्होंने एक तजर्बा सा करके देखा है, रशिया की तेल कंपनियों में कुछ कुछ लोगों ने जो इंग्लैंड के लोग थे उन्होंने कुछ इन्वेस्टमेंट कर रखी थी, तो वो अभी उसका उसका ब्याज देना था उस कर्जे का, तकरीबन डेढ़ सौ बिलियन डॉलर के आसपास ब्याज था। तो इन्होंने क्या किया रशिया वालों ने कि जो अब नया तेल वो दे रहे हैं उसके बदले में इंग्लैंड के लोगों ने उन्हें बॉन्ड दे दिए, दो दो डॉलर के बॉन्ड। वही बॉन्ड उन्होंने उस वहाँ पर डिपॉजिट करा दिए, क्योंकि बॉन्ड तो इंग्लैंड के लोगों के नाम पर ही है, एक तरह से एक कागज़ दे दिया, वो कागज़ वापस उन्होंने बैंक में जमा करा दिया, किसमें, सेंट्रल बैंक ऑफ इंग्लैंड में, जो सेंट्रल बैंक है इंग्लैंड का, तो उन्होंने एक्सेप्ट करना ही था। तो इस तरह से उनका जो कर्जा था वो उन्होंने उतार दिया। तो इस तरह से एक रास्ता खुल गया, इलाज निकल आया जो अमेरिका ने सैंक्शंस किए थे। दूसरा क्या हो रहा है कि यूएई भी अब चाहता है कि युआन में मैं ट्रेडिंग करूं और ऑयल को युआन में बेचूं, और क्योंकि अमेरिका नित्य नए दिन कोई ना कोई धमकी देता रहता है, मैं सैंक्शन कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। हर एक देश को वो उसकी यही धमकी होती है सैंक्शन की। तो इस टाइम सारा एशिया ये यही सोच रहा है कि क्यों ना इसको एक साइडलाइन किया जाए। एक चीज़ और ज़रूरी बता दें कि हमारी इंडियन गवर्नमेंट है वो भी कई दिनों से सोच रही थी कि रशिया से तेल लिया जाए। क्यों? क्योंकि रशिया बार बार रिक्वेस्ट कर रहा था इंडिया को कि मेरे से तेल लीजिए, मैं थर्टी परसेंट लेस पे दे दूंगा। पर सवाल ये उठता था कि उससे तेल कैसे लिया जाए। अब इन्होंने इलाज क्या निकाला है हमारे इंडिया ने कि युआन को हम खरीदें, युआन मतलब कि युआन में हम आपको रशिया को दे देंगे, तेल के बदले युआन दे देंगे, और रशिया युआन के बदले फिर उधर व्यापार कर लेगा चाइना के साथ। मतलब रशिया, चाइना और इंडिया आपस में मिलके सर्कल घुमा लेंगे नोटों का, पैसों का। तो इस तरह से आपको पता होगा कि आईओसी ने लगभग तीन बिलियन बैरल तेल अभी रशिया से आ चुका है हमारे इंडिया में। और ये भी मैं बता दूं कि इसमें ट्रांसपोर्ट का खर्चा भी नहीं पड़ा और रशिया ने एक तरह से होम डिलीवरी की है इंडिया को, मतलब क्योंकि रशिया का तेल काफ़ी ज़्यादा इकट्ठा हो गया है, क्योंकि उसके अब डॉलर सैंक्शंस करके उसे तेल बेचना मुश्किल हो रहा है, तो उसने तेल इंडिया को निकाल दिया और इंडिया के पास तेल पहुंच चुका है। यही कारण है कि गवर्नमेंट ये सोच रही है कि पेट्रोल डीजल के दाम ना बढ़ाए जाएं, क्योंकि अगर ये रास्ता खुल गया अच्छा और तेल भी आता रहा तो फिर ज़रूरत ही ना पड़ेगी प्राइस बढ़ाने की। तो इस वक्त काफ़ी माथापच्ची हो रही है इंडियन गवर्नमेंट की ओर से कि किसी की किसी भी तरह पे कि हम हम जो इंडियंस हैं उन पर ये बोझ ना पड़े। तो इसलिए ये जो कोशिश ये हो रही है कि रशिया जो थर्टी परसेंट लेस पे, थर्टी परसेंट लेस मतलब सौ डॉलर का जैसे मान लो तेल है तो वो सत्तर डॉलर में हमें देने के लिए तैयार खड़ा है, क्योंकि उसकी मजबूरी है। और एक और चीज़ मैं बता दूं कि रशिया ने अब चाइना को कहा है कि वो इंडिया के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाए। यही कारण है कि चाइना के जो विदेश मंत्री हैं वो इंडिया में आ रहे हैं इसी महीने। और ये भी लग रहा है जिस तरह से जो इंडिया और चाइना के बॉर्डर पर फौजें खड़ी हैं तो वहाँ पर वो फौजें पीछे हटती हुई दिखाई भी दे रही हैं चाइना की। मतलब रशिया, चाइना और इंडिया का एक गुट बनने की तैयारी है और इंडिया भी ये चाइना के साथ ये समझौता करने के लिए एक तरह से तैयार है कि अगर वो पाकिस्तान का साथ छोड़ दे तो मेरे साथ दोस्ती कर ले, तो वो युआन में ट्रेडिंग करने के लिए भी तैयार है। तो इस तरह से क्या होगा, एक तरह से जो डॉलर का वर्चस्व है पूरे वर्ल्ड मार्केट में वो ख़त्म हो जाएगा और अमेरिका और जो वेस्टर्न कंट्रीज़ है जो गुंडागर्दी दिखा रही है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, तो वो भी ख़त्म हो जाएगी। और इस तरह से जो यूक्रेन जैसे देश हैं जो पीछे लग जाते हैं इन वेस्टर्न कंट्रियों के कंट्रीज़ के पीछे लग के, एशियन कंट्री कंट्री के देश होकर भी, यूरो एशिया के देश होकर भी इधर लड़ना शुरू कर देते हैं, तो इन देशों को भी एक तरह से समझ आ जाएगी कि हमें एशिया के साथ रहना है, हमें वेस्टर्न कंट्री के साथ नहीं रहना। क्योंकि एशिया अगर इकट्ठा हो जाए सारा ही, रशिया, चाइना और इंडियन एक एक ही फौज बन जाए बड़ी, तो कोई मतलब ही नहीं है कि कोई और इस तरह से वेस्टर्न कंट्रीज़ और अमेरिका जिस तरह से डराते हैं कि सैंक्शन कर देंगे, वो कर देंगे, तो ये चीज़ें फिर ख़त्म हो जाएंगी। तो इससे एक तरह से व्यापार खुलेगा और शांति भी आएगी, क्योंकि आप सबको पता है कि साउथ ईस्ट एशिया में जितना भी मारधार है उसका सबकी जड़ अमेरिका ही है। तो जैसे इराक में उसने किया, सीरिया में किया, तो वो चीज़ें भी फिर थम जाएंगी। तो यही कारण है कि मार्केट झूम उठी है जब उसने देखा कि रशिया एक अच्छा इलाज निकाल रहा है अपने तेल को बेचने का, और जिस तरह से तेल अगर मार्केट में आता रहा तो क्रूड फिर कंट्रोल में ही रहेगा। और आपको ये भी बता दें कि क्रूड एक टाइम में 111 पे पहुंच चुका था थर्सडे की रात को। उसके बाद फिर से जब उसने ये इलाज निकाले रशिया ने, तो उसके बाद 108 पे आ गया। और यही कारण है कि पूरी वर्ल्ड मार्केट झूम उठी। तो इस तरह से अब क्लियर है कि मार्केट गैप अप खुलेगी, क्योंकि जो सिंगापुर NIFTY है वो सत्रह चार सौ नब्बे मतलब सत्रह पाँच सौ के पास पहुंच चुकी है। तो अब हम आते हैं bank NIFTY पर हमने करना। तो ये डेली चार्ट पर लेकर आते हैं। ये देखिए, अब सब देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या क्रिएट हो रही है कि यहाँ पे अब bank NIFTY का two hundred EMA three double six nine five पर है, तो इसे क्रॉस करना अब इसके लिए मुश्किल होगा। और कोई भी डेमा क्रॉस तभी होता है अगर गैप अप ओपनिंग हो। तो यही कारण है कि चांसेस यही लग रहे हैं कि गैप अप ओपनिंग होगी। क्यों? ये देखिए एफ I D I का डाटा देखिए, ये क्या कहता है। एफ I ने कैश में 2800 करोड़ की बाइंग की है। तो एक चीज मैं आपको बता दूं, जब एफ I cash में बाइंग करते हैं तो उसका इशारा ये होता है कि वो अब लॉन्ग टर्म में मार्केट पर पूरी तरह से इंटरेस्टेड है, और वो तभी इस तरह के बाइंग करते हैं जब वो देखते हैं कि मार्केट टेक्निकली चल रही है, अब न्यूज़ के अकॉर्डिंग नहीं चल रही। देखिए न्यूज़ ख़त्म होगी, एक तो थी फेड की न्यूज़, वो ख़त्म होगी। दूसरी जो न्यूज़ है वो थी रशिया यूक्रेन का युद्ध और रशिया पर लगे सैंक्शन, वो भी एक तरह से ख़त्म होती दिखाई दे रही है। जहाँ तक रशिया यूक्रेन के युद्ध का सवाल है तो वो अगर चलता भी रहे अब किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ना तो उसमें यूरोप पड़ा है, ना नाटो देश पड़े हैं, नाटो भी अलग से हो गए हैं, अमेरिका ने अपना पलड़ा झाड़ दिया है और वो ये ज़रूर है कि वो अपने हथियार दे रहा है, तो उस वजह से वो कीव में एक ज़बरदस्त फाइट दे भी रहा है रशिया को, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आज नहीं तो कल कीव पे कब्जा रशिया का हो ही जाएगा अगर वो शांति समझौता नहीं भी करता। तो अगर एफ आई का देखें तो इस यही कारण है कि अब मार्केट्स एक तरफा भाग रही हैं और पूरी तरह टेक्निक जो टेक्निकल लेवल्स हैं उन्हें रिस्पेक्ट भी दे रही है। तो जो इंडेक्स फ्यूचर है देखिए जमकर उन्होंने खरीदा है, ये देखिए इंडेक्स फ्यूचर भी उन्होंने 4300 करोड़ का खरीदा है, मतलब इंडेक्स तो भागेगा ही भागेगा, दूसरी तरफ लॉन्ग टर्म पे भी मार्केट भागेगी और स्टॉक फ्यूचर पे भी पूरी तरह पॉजिटिव है। एक चीज़ और बता दो बता दूं कि ये 311 करोड़ की 16 मार्च की बाइंग थी और 2800 करोड़ की अब की बाइंग है, मतलब 3000 करोड़ के ऊपर वो बाइंग अब कर चुके हैं। अब वो मार्केट को गिरने भी नहीं देंगे, क्योंकि जब वो लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट कर लें तो अब वो पूरी तरह से कंफर्म्ड है कि मार्केट ऊपर जाती रहेगी एफ आई की नज़र। तो अब हम आते हैं ऑप्शन चेन में। ऑप्शन चेन भी ये दिखा रही है कि सत्रह हज़ार और सत्रह तीन सौ पर अच्छी पुट राइटिंग हुई है और उधर जो कॉल राइटिंग हो रही है वो काफ़ी दूर हो रही है, वो हो रही है अठारह हज़ार पर, मतलब मार्केट भागने के लिए तैयार है। और बीच में अगर कॉल राइटिंग है तो थोड़ी बहुत है, वो कोई इतनी ज़्यादा नहीं है, तो वो नेचुरल होती है। जैसे सत्रह चार सौ, सत्रह पाँच सौ अभी आए नहीं तो वहाँ पर नेचुरल एक कॉल राइटर आ जाता है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं bank NIFTY में। अब हमने करना क्या है, देखिए bank NIFTY अगर छत्तीस छः सौ पचास के ऊपर खुले, इस टाइम छत्तीस चार सौ अट्ठाईस है, मतलब दो सौ ढाई सौ पॉइंट ऊपर खुले छत्तीस छः सौ पचास, और जिस हिसाब से सिंगापुर NIFTY है ये तो लग रहा है कि इससे भी ज़्यादा ऊपर खुलेगी, तो कोई बात नहीं, जो लेवल्स है टेक्निकल वो आपकी स्क्रीन पर तो है ही। जैसे कल हुआ था, अगर यहाँ पे ना भी खुले, यहाँ पर भी खुले, तो आपने यहाँ पर भी बाइंग करनी है क्योंकि काफ़ी ऊपर खुलेगी bank NIFTY भी। अगर छत्तीस छः सौ पचास पे भी खुले तो आपने बाय करना है। स्टॉप लॉस आपने छत्तीस पाँच सौ का रखना है और टारगेट सबसे पहला रहना चाहिए छत्तीस छः सौ नब्बे। अब मान लीजिए ये उसके ऊपर ही खुल जाए तो छत्तीस सात सौ छिहत्तर के ऊपर खुल जाए तो यहाँ पर भी आपने बाई करना है। फिर स्टॉप लॉस आपका वही रहेगा छत्तीस पाँच सौ, डिप आए तो फिर और ऐड कीजिए लॉट और आपको जो टारगेट मिलेगा three six eight seven five का मिलेगा। जैसे ही ये आए अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिए। उसके बाद क्या है, जैसे ही छत्तीस सात सौ सॉरी सैंतीस हज़ार अगर क्रॉस कर दे तो फिर से आपने बाइंग करनी है, छत्तीस आठ सौ की कॉल बाय करनी है और स्टॉप लॉस आपका रहेगा छत्तीस सात सौ का और ऊपर जो टारगेट आपको मिलेगा three seven one two zero. ये मैंने क्यों लगाया कि three seven one two zero पे फिफ्टी डैम है, तो यहाँ पे आपने अपना प्रॉफिट बुक कर लेना है। एक चीज़ और बता दूँ, पास ही है सैंतीस दो सौ भी, तो सैंतीस दो सौ तक जब तक bank NIFTY घूमती रहेगी यहाँ पे कोई वो बाइंग नहीं करनी। उसके बाद फिर आगे आएगा three seven eight eight three five, जहाँ पर आपने प्रॉफिट बुक करनी है। अब एक चीज़ और दिखा दूं आपको, वीकली चार्ट पर समझाते हैं कि क्या हो क्या रहा है। ये देख, अगर इसकी ये देखिए सबसे पहले जो हाई लगाया था bank NIFTY में वो लगाया था इकतालीस आठ सौ का, फिर दोबारा इसने जो हाई लगाया था वो लगाया था three nine four nine zero. ये क्या बना, ये inverse head and shoulder pattern बना था, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। अगर इसको अब, अगर इसने इस एरिया को क्रॉस कर दिया, इस ट्रेंड लाइन को bank NIFTY ने क्रॉस कर दिया वीकली चार्ट पर, तो क्लियर कट है कि मार्केट सिर्फ जो bank NIFTY है तरतालीस दो सौ ही नहीं जाएगी, इसके ऊपर भी पचास हज़ार या पचपन हज़ार भी आपको मिल सकता है। मतलब एक बड़ा ब्रेकआउट आने की तैयारी, ऐसा लग रहा है कि चार्ट पे भी दिख रहा है, कुछ एफ आई की जो एक्टिविटीज़ है उससे भी दिख रहा है और वर्ल्ड मार्केट का जो सिनेरियो बन रहा है उससे भी दिख रहा है एक बड़ा ब्रेकआउट आने की तैयारी, एक भनक जिसे महक कहते हैं वो चार्ट पर दिख रही है कि तैयारी है। क्यों? क्योंकि देखिए पिछले से पिछला वीक भी काफ़ी अच्छा रहा और ये जो लास्ट वीक क्लोज हुआ है तो इसने भी बहुत बड़ी कैंडल बनाई है। तो इससे नेक्स्ट कैंडल भी अगर इसको भी माप के देखें तो इस लाइन को क्रॉस करती हुई नज़र आ रही है। मतलब ऐसे लग रहा है कि बड़ी जल्दी इसे क्रॉस कर देगी। अगर इसे क्रॉस कर दे तो बेस्ट, अगर इसको क्रॉस ना कर पाई तो फिर मार्केट डाउनवर्ड ही जाएगी, जो मैंने फिर कहा ही था कि उनतीस आठ सौ अठासी और फिर आपको अट्ठाईस हज़ार तक के लेवल फिर मिल सकते bank NIFTY में। पर ये जो माहौल है वो यही बता रहा है कि मार्केट काफ़ी ऊपर जाने के संकेत मिल रहे हैं। तो ये था कि अगर bank NIFTY गैप अप खुले, अगर मान लीजिए फ्लैट खुल जाती है तो डिप का वेट करना है। फिर आपने डिप का वेट कहाँ करना है, पैंतीस आठ सौ अठासी, पैंतीस नौ सौ तक कोई डिप आए तब बाय करना है, वैसे बाय नहीं करना। यहाँ पे आते ही आपने फिर कॉल बाय करनी है पैंतीस आठ सौ की, और स्टॉप लॉस जो आपने रखना है वो पैंतीस आठ सौ का ही रखना है, और ऊपर टारगेट फिर आपको दोबारा से fifty डेमा three six zero nine zero, three six two one five, three six three double zero, three six four double three, three six five double six और थ्री डबल सिक्स फोर टू तक के लेवल आपको वापस मिल जाएंगे। और पुट कहाँ लेनी है, पुट अब आपने तब तक नहीं लेनी जब तक पैंतीस एक सौ ना टूटे। तो पुट की तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं देना अभी, पैंतीस एक सौ टूटने पर ही आपने पुट लेनी है, वरना नहीं, नहीं लेनी। पैंतीस दो सौ का आपने स्टॉप लॉस रखना है, पैंतीस एक सौ टूटने पर आपको मिलेगा three four six double five, three four one two five. ये तो एक जस्ट एक फॉर्मेलिटी थी, क्योंकि अगर मैं ना बताऊं तो फिर भी आप मुझे कहते हैं कि पुट क्यों नहीं बताई, पुट भी बताया, तो पुट इसलिए मैंने बताई है, वरना पुट वाला कोई अब चांस नहीं है। तो अब आगे बढ़ते हैं NIFTY की ओर। उससे पहले स्टॉक तो दे दिए हमने, ठीक है। अब NIFTY की ओर बढ़ते हैं। तो NIFTY में अगर इंडिया विक्स देखें काफ़ी बड़ी गिरावट आई है, 6.25% गिरावट आई है। तो ये भी ये दिखा रहा है, वही बात जो मैं कह रहा था कि दिख रहा है कि मार्केट अब ऊपर जाने के लिए तैयार है, क्लियर कट है, क्योंकि अब खबरें ख़त्म हो गई हैं। जब तक पहले न्यूज़ थी तब तक नवंबर से लेकर अब तक काफ़ी ज़्यादा ट्रैप्ड हो चुकी थी। जो फेड ने डरा रखा था वो भी अब ख़त्म हो गया, 25 बेसिस पॉइंट उसने जो बढ़ाने थे बढ़ा दिए, तो उससे मार्केट को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसने आगे का भी सारा सिनेरियो बता ही दिया कि मैं 25-25 बेसिस पॉइंट पे इस साल 5 बार, अगले साल 5 बार, तो इस तरह से 2.50 या 2.60 तक मैं लेकर जाऊंगा। तो ये चीज़ें एक तरह से मार्केट को अब क्लियर है, तो एक नई हैरानी वाली बात नहीं होगी। तो क्रूड ठीक है, अब 100 के आसपास थोड़ा कंसोलिडेट हो रहा है, और धीरे धीरे अगर रशिया ऐसे हालात बनाता रहा जो मैंने समझाया पूरा कमेंट्री में, तो काफ़ी ये क्रूड गिरकर 70 तक या 60 तक भी जा सकता है, तो फिर कोई बड़ी बात नहीं है। एक तरफ से उधर ईरान भी इस जो धमकियां मिल रही हैं उसे, जो ईरान पर भी सैंक्शन लगा रहे हैं, तो एक तरह से ईरान का सैंक्शन भी एक तरह से खुल ही जाएगा अगर थ्री गुड नेशन थ्योरी बन जाए एक अच्छी इंडिया, चाइना और रशिया की, तो वो बहुत बड़ा एक बढ़िया चीज़ होगी जो पूरे वर्ल्ड सिनेरियो पे काफ़ी अच्छा होगा। उसके बाद एफ तो आपको हमने डिस्कस कर ही लिया है, ऑप्शन चेन भी डिस्कस कर ली है। तो अब हम आते हैं NIFTY पे। अब NIFTY में देखिए, NIFTY में क्या करना है, अगर सत्रह तीन सौ अस्सी के ऊपर खुले तो आपने सत्रह तीन सौ की कॉल बाय करनी है, स्टॉप लॉस सत्रह तीन सौ का रखना है और आपको मिलेगा one seven four three four, one seven five three zero. पर जिस हिसाब से सिंगापुर NIFTY है तो ऐसे लग रहा है कि सत्रह चार सौ चौंतीस के ऊपर खुलेगी, तो यहाँ पर भी खुले सत्रह चार सौ चौंतीस के ऊपर तब भी आपने बाई करना है सत्रह चार सौ की कॉल और टारगेट आपका सत्रह पाँच सौ तीस रहेगा। मैं बार बार क्यों कह रहा हूँ कि ये टारगेट यही रहेगा, क्यों? क्योंकि सत्रह पाँच सौ पर एक कॉल राइटर काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा पैर जमाए हुए अभी भी, तो यहाँ से थोड़ी देर आपको निकलना पड़ेगा यहाँ पे। अगर ये दोबारा सत्रह पाँच सौ पचास या सत्रह पाँच सौ साठ क्रॉस कर दे तब आपने फिर से कॉल बाय करनी है सत्रह पाँच सौ की, फिर स्टॉप लॉस सत्रह पाँच सौ तीस का रखिए और फिर आपको टारगेट मिलेगा one seven eight three five और वन सेवन नाइन वन सिक्स और ये वो लेवल आ जाएगा जो वीकली चार्ट पर, ये देखिए कि मैं वीकली चार्ट ही खोला हुआ था आपके आगे, तो वीकली चार्ट पर ये जो ट्रेंड लाइन है अगर ये इसने यहाँ से क्रॉस कर दी तो मार्केट फिर उन्नीस दो सौ ही नहीं जाएगी, फिर तेईस हजार तक मार्केट के जाने के चांसेस दिख रहे हैं अकॉर्डिंग टू हार्मोनिक पैटर्न। या अब आप अगर लगा दिए फिबोनाची रिट्रेसमेंट, तो ये सब चीज़ें या और जो कैंडल पैटर्न है वो ये दिखा रहे हैं कि अगर ये लेवल क्रॉस हो जाए, ये जो ट्रेंड लाइन क्रॉस हो जाए, तो फिर तो मार्केट तेईस हज़ार तक चले जाए तो कोई बड़ी बात नहीं। तो ये था NIFTY में अगर गैप अप ओपनिंग हो। अगर मान लीजिए फ्लैट खुल जाए तब सत्रह जीरो बासठ से सत्रह एक सौ तक कोई भी डिप आए, सत्रह हज़ार की कॉल बाय कीजिए सत्रह हज़ार के स्टॉप लॉस के साथ, ऊपर टारगेट फिर आपके one seven one six three, one seven two zero four, one seven two six eight, one seven double three two और वन सेवन थ्री सिक्स वन तक के आपको टारगेट मिलेंगे इंट्राडे में। और पुट का जहाँ तक सवाल है तो पुट जब तक सोलह सात सौ ना टूटे तब तक आपने पुट बिल्कुल नहीं बाय करनी। अगर सोलह सात सौ टूटे तो सोलह आठ सौ की पुट सोलह सत्रह हज़ार के स्टॉप लॉस के साथ, क्योंकि फिर सत्रह हज़ार पे काफ़ी अच्छा कॉल राइटर आ जाएगा और नीचे टारगेट वन सिक्स फाइव सेवन टू और वन सिक्स थ्री टू फाइव मिलेंगे। पर ये एक जस्ट फॉर्मेलिटी के तौर पे मैंने बताया, बल्कि आपको पता समझा ही दिया है कि मार्केट तो गैप अप ओपनिंग की ही है चांसेस। तो ये था हमारा पूरा NIFTY, bank NIFTY और तीनों स्टॉक्स पर complete trade setup for Monday. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। देखिए अगर आप लाइक करते हैं तो हमारा हौसला बढ़ता है, तो इसलिए वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को का भला हो सके और उनके लिए भी जो मार्केट के प्रति डर है वो ख़त्म हो सके। Thank you, धन्यवाद।